हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा नौवीं, जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर 88 समझाऊँगी, जिसकी डेट है मेरे पास 19 February 2021। आज की वर्कशीट में हम चैप्टर नंबर 10 वृत्त की इसकी रिवीजन स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो कौन सी वर्कशीट्स की हमारी यहाँ रिवीजन होगी, 56 और 57 की होगी। तो आपको ये worksheet 88 तो करनी ही करनी है, इसके साथ साथ 56 और 57 भी करनी है, ठीक है। और यही दो नहीं, आपको एग्जाम के लिए सारी वर्कशीट, वर्कशीट नंबर 1 से सारी वर्कशीट्स अच्छे से रिवाइज करनी है, ठीक है ना। मैं आपको लिंक दे दूंगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जो सी भी वर्कशीट आपको रिवाइज करनी हो फिर आप वहां से कर दीजिए। तो स्टार्ट कर दीजिए अपनी रिवीजन, ठीक है, क्योंकि एग्जाम आपके आने ही वाले हैं, तो वर्कशीट हम आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए जल्दी से वर्कशीट देख लेते हैं। यहाँ क्वेश्चन नंबर 1 टू 4 तो वही है हमारे को, सही गलत पे जो सही है उस पर चिन्ह लगाना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 5 और 6, 5 हमारे पास रिक्त स्थान भरी है, सिक्स में सत्य और असत्य वाला है, और 7 टू 10 हमको पूरे सॉल्व करने हैं, ठीक है। चलो देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 हमको कह रहा है एक वृत्ताकार पिज्जा को चार भागों में बांटा जाता है, प्रत्येक भाग क्या प्रदर्शित करता है। एक पिज्जा है वृत्त के आकार का, इसको चार भाग में बांट दिया। अब कह रहा है कि बताओ ये हर एक भाग क्या बता रहा है, क्या किस आकार का ये हर हर एक भाग। तो आप देख रहे हो ये किस आकार का है, त्रिज्याखंड के आकार का है। तो पहले का आंसर तो ऐसे ही मिल गया बिना हल करे, ठीक है ना। चलिए दूसरा देखते हैं। यहाँ कह रहे हैं एक वृत्त का व्यास AD और जीवा AB है, यदि AD 34, AB 30 हो तो वृत्त का केंद्र, वृत्त, वृत्त के केंद्र से AB की दूरी क्या होगी। देखो एक वृत्त है तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक वृत्त बना लेते हैं, ठीक है। इसका व्यास दे रखा है AD, मैंने ये व्यास मान लिया AD है, और एक AB मेरे को जीवा दे रखी है तो मैंने माना कि ये मेरी जीवा है, आप इसे ऊपर भी बना सकते हो, और ये मेरा केंद्र है O। अब आपसे कह रहा है ये जो दूरी है ये ये आपको बतानी है, ठीक है। तो सबसे पहली बात मुझे क्या दिया है, AD दिया है, तो मैंने यहाँ से OA और OD निकाल लिया क्योंकि ये दोनों मेरी त्रिज्या होंगी, तो त्रिज्या व्यास की आधी होती है, तो वो मैंने यहाँ निकाल लिया, ठीक है। AB मेरे को दे ही रखा है। अब मैंने यहाँ पर ये खुद रचना कर दी OM, जो मैंने इस पे लंब डाला है, ठीक है ना। अब जो मैंने ये इस पे लंब डाला है तो इसका मतलब जो मेरा AM है वो MB के बराबर हो जाएगा, दो बराबर भागों में बढ़ जाएगा AB, बढ़ जाएगा ना, जैसे ये लंब इसके ऊपर OM हमने डाला, ठीक है। अब देखो AB मुझको पता था कितना है 30, तो अब उसको दो पार्ट्स में तोड़ूंगी तो 15 और 15 आ जाएगा यहाँ, ठीक है ना। तो अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगी, एक सेकेंड, ये रहा, ठीक है। तो अब मैंने बात की कौन से त्रिभुज की, AMO की, इसकी, जिसको देखो मैं शेड कर रहा हूँ, ये मेरे पास समकोण त्रिभुज बन गया है, जिसमें से जो OA है ये मेरी कर्ण है। तो आपको पता है कर्ण का जो स्क्वायर होता है वो लंब के स्क्वायर के और आधार के स्क्वायर के योग के बराबर होता है। तो AO मुझे 17 पता है, ठीक है, AM भी मुझे पता है 15, हाँ OM नहीं पता, वो तो मुझे निकालनी है केंद्र से दूरी, तो वो मैंने यहाँ पर निकाल ली, तो केंद्र से दूरी मेरी कितनी आ गई, 8 आ गई। इसका मतलब इसका आंसर कितना आ गया मेरे पास, 8 आ गया।
ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। देखो यहाँ पर आपसे कह रहे हैं आकृति ए, आकृति में ए बी और सी डी केंद्र ओ वाले वृत्त की दो बराबर जीवाएं हैं। ओ पी एंड ओ क्यू क्रमशः ए बी और सी डी जीवाओं पर लंब है। यदि पी ओ क्यू 150 है तो ए पी क्यू बराबर होगा। देखो ऐसा एक क्वेश्चन आपके पास पहले वाली वर्कशीट में भी आया हुआ है, जो इस चैप्टर की वर्कशीट पहले आई थी। आपसे कह रहा है कि जो ये आपके पास ए बी है, आप यहाँ देखो ध्यान से, मैं इसमें ही कर रही हूँ, ये दोनों जीवाएं वो भी बराबर जीवाएं, ये आपको दे रखा है, और ओ क्यू इस पे लंब है, उसी तरीके से ओ पी इस पे लंब है। तो देखो जब ये लंब है तो ये पूरा जो है ये पूरा नब्बे डिग्री का होगा, लंब होता है तो यही होता है, ठीक है। अब वो मुझसे कह रहा है अगर मुझको ये वाला कोण दे रखा है तो बताओ फिर ये वाला कोण कितना होगा, ये ए पी क्यू सिर्फ इतने की बात कर रहा है, वो इतने की, ये आपसे पूछ रहा है कि बताओ कितना होगा। तो अब हम ये कैसे निकालने वाले हैं, देखो ये मुझे पूरा नब्बे डिग्री पता है, तो ऐसा करती हूँ जो ये छोटा सा रह गया जिसको मैंने यहाँ पर शेड नहीं किया इसको निकाल देती हूँ, तो नब्बे में से माइनस कर दूंगी तो फिर यही वाला बचेगा, है ना। अब बात आती है कि हम इसको निकालें कैसे, तो अगर आप यहाँ ध्यान से देखो, इसे मैं हटा देती हूँ। देखो ये जो आपके पास त्रिभुज है, जब ये दोनों आपकी बराबर जीवाएं हैं तो जो ये दूरी होगी, मतलब जो ओ क्यू होगा और जो ओ पी होगा, ये दोनों बराबर होंगे। क्यों? क्योंकि जो बराबर जीवाएं होती है ना वो केंद्र से बराबर की दूरी पे होती है, तो इसका मतलब ये दोनों मेरी बराबर है। जब ये दोनों बराबर है तो ये दोनों कोण मेरे बराबर होंगे, क्योंकि जो बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण होते हैं वो बराबर होते हैं, है ना। तो वही चीज मैंने यहाँ पर लिख दी, पहले मैंने दिया है लिख दिया, और जो लंब था वो भी मैंने लिख दिया। ओपी जो है वो OQ के बराबर है। क्यों बराबर है? क्योंकि मेरी जो बराबर जीवाएं हैं वो केंद्र से बराबर की दूरी पे होती हैं, तो उसके मतलब ये दोनों कोण बराबर होंगे, बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण जो है वो बराबर होते हैं। अब मैंने बात की सिर्फ इस त्रिभुज की, इस वाले त्रिभुज की, इसके तीनों कोणों का योग तो 180 होगा, तो दो कोण तो एक जैसे हैं तो उनको मैंने एक ही जैसा लिख दिया, OPQ और OPQ। तीसरा कोण मुझे दे रखा है तो यहाँ से ये टू OPQ हो गया, तो OPQ मेरा पंद्रह निकल गया। तो देखो अभी यही बात हो रही थी ना कि अगर हम इसको अंदर वाले को निकाल दें, अब जैसे मैं इसको हटा देती हूँ, हम्म, तो ये मेरा पंद्रह आ गया और ये पूरा नब्बे है, तो फिर ये वाला आ जाएगा, नब्बे में से क्या करूंगी पंद्रह माइनस कर दूंगी, तो ये मेरा यहाँ पर पिचहत्तर आ गया, ठीक है। तो इसका मतलब इसका आंसर कितना हो गया यहाँ पर पिचहत्तर हो गया, बी वाला, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। यहाँ आपसे कह रहे हैं यदि ए बी ट्वेल्व हो, बी सी सिक्सटीन हो और ए बी और बी सी के लंबवृत्त है तो ए बी सी बिंदु से गुजरने वाले वृत्त की त्रिज्या की लंबाई होगी। देखो आपको एक ए बी दे रखा है, एक बी सी दे रखा है। एक और चीज कह रहा है कि जो ए बी है ना वो बी सी पे लंब है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर बना देती हूँ अपनी आकृति, ऐसा करती हूँ, ये है, तो अगर ये ए है, ये बी है और ये सी है, अब इन तीनों बिंदुओं से ना एक वृत्त जा रहा है, ठीक है ना। तो अगर हम इन तीनों बिंदुओं से एक वृत्त बनाएं तो कैसे वो वृत्त बनेगा, आपको इस तरीके से बनाना है, देखो कि ये पूरा जुड़ जाए, ठीक है। अब आप इसको जोड़ोगे कैसे, देखो सबसे पहली बात तो मैं इसको जोड़ देती हूँ, यहाँ ले लेते हैं ये सी पॉइंट, ये, ठीक है। एक बार मैं इसको दोबारा बना देती हूँ आकृति को, थोड़ी ये अजीब सी बनी है ना, आप प्रॉपरली पेंसिल और स्केल से बनाओगे तो बिल्कुल सही बनेगी, ठीक है। तो मैं वृत्त बना के पहले बना देती हूँ, ऐसा करती हूँ ताकि मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँ। आप ऐसा मत कीजिएगा कि वृत्त बना के बनाएं, ये रही, ठीक है ना। तो ये मुझे ए बी सी दे रखा था, अब मुझे ए बी यहाँ पर दे रखी है ट्वेल्व है, ठीक है, और बी सी मुझे दे रखी है सिक्सटीन है। तो इसका मतलब जो ये ए सी है, आप देख लो कि ये नब्बे डिग्री का इस पर लंब है, जब ये लंब है, ठीक है, वृत्त पे ये नब्बे डिग्री का बना रहा है, तो इसका मतलब जो ए सी है वो मेरी क्या होगी, वृत्त की व्यास होगी, ठीक है ना। अब मेरे को क्या करना है यहाँ पर, मुझे क्या निकालना था, त्रिज्या की लंबाई निकालनी है। तो अगर मैं ये व्यास निकाल लूं तो त्रिज्या आसानी से निकल जाएगी। तो वही चीज मैंने यहाँ पर की, देखो पहले मैंने जो जो दे रखा था वो लिख दिया और ये लिख दिया कि ए सी वृत्त का व्यास होगा, ठीक है ना, व्यास है इसका ये। तो अब मैंने यहाँ पर कौन सा त्रिभुज लिया, ए बी सी, इसमें पाइथागोरस प्रमेय लगाई, तो मुझको पता है ए सी जो है वो मेरा कर्ण होगा, कर्ण का स्क्वायर जो है वो लंब के स्क्वायर के और आधार के स्क्वायर के बराबर कर दिया उनके योग के, ठीक है। तो यहाँ से मैंने अपना क्या किया, ए सी निकाल दिया। ए सी तो मेरी व्यास है ना, मुझे त्रिज्या चाहिए, तो त्रिज्या को क्या करूंगी, ट्वेंटी डिवाइडेड बाय टू कर दिया तो मेरी यहाँ पर त्रिज्या आ गई, तो इसका मतलब टेन मेरा आंसर आ गया, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। इसमें आपको फिल करना है, आपसे कह रहा है एक वृत्त की, अगर हम बोले यहाँ पर कि संपूर्ण लंबाई क्या होती है, वृत्त की डैश कहलाती है, क्या कहलाती है, अगर मैं ये वृत्त बनाऊं इसकी संपूर्ण लंबाई क्या कहलाएगी, तो ये इसकी परिधि कहलाती है, है ना, तो ये आ जाएगा यहाँ परिधि। उसके बाद है किसी वृत्त का वृत्तखंड उसके डैश और चाप के बीच का क्षेत्र होता है। अगर एक वृत्तखंड देखें, ये होता है मेरा वृत्तखंड, तो चाप और किसके बीच का है, ये जीवा के बीच का है ना, क्योंकि ये मेरी जीवा ही तो है, ये चाप है, इसके बीच का जो है ये ये मेरे पास क्या होता है, वृत्तखंड होता है, ठीक है। फिर कह रहे हैं दो वृत्त जिनके केंद्र समान परंतु त्रिज्याएं भिन्न होती है, तो ऐसा क्वेश्चन तो हमने पहले भी किया है, सेम जिनका केंद्र होता है, जो केंद्र होता है वो एक जैसा हो लेकिन त्रिज्याएं भिन्न होती है, उन्हें क्या बोलते हैं, उनको हम बोलते हैं संकेंद्रीय।
तो यहाँ लिख देते हैं। ये जब आपकी पहले वर्कशीट आई थी मैंने तब भी बताया था और क्वेश्चन भी दिया था कि जिन बच्चों को याद है कि दो जिनका केंद्र एक जैसा होता है वो वृत्त कौन से होते हैं, संकेंद्रीय वृत्त होते हैं, तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। जिन बच्चों ने कमेंट किया होगा उनको याद होगा अच्छे से, है ना। चलिए फोर्थ देखते हैं। कह रहा है यदि वृत्त के चाप के सिरे उसके व्यास हो तो वृत्त की चाप डैश कहलाती है। वृत्त के चाप के सिरे उसके व्यास हो तो ये है, तो ये अगर मैंने चाप बनाई तो इसके सिरे यही है ना इसकी व्यास, तो ये क्या है, ये आपने क्या बना दिया, ये आपने अर्धवृत्त बना दिया है, तो इसका आंसर आ गया अर्धवृत्त। ठीक है, चलिए उसके बाद आते हैं हम क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। सही के लिए टी है और असत्य के लिए एफ है। अर्धवृत्त का के कोनों का माप 180 होता है, बिल्कुल 180 होता है। जब पूरा 360 है तो अर्धवृत्त मतलब आधा, तो उसका माप भी आधा हो गया। ठीक है, अच्छा यहाँ मैंने फॉल्स लिख दिया है, एक मिनट, ट्रू आएगा तो ये आ गया मेरा यहाँ पर ट्रू। ठीक है, अब कह रहा है एक वृत्त किसी तल को तीन भागों में बांटता है, बिल्कुल, एक अंदर और एक बाहर और एक वृत्त के ऊपर। ये मैं अगर वृत्त बनाऊं तो एक अंदर एक बाहर और ये एक वृत्त के ऊपर, तो ये भी सही है। ठीक है, अब है यहाँ पर तीन संरेखी बिंदुओं से होकर एक वृत्त खींचा जा सकता है, तो देखो सन संरेखी बिंदु वो होती है जो एक ही रेखा पे हो, तो क्या इनसे आप वृत्त बना सकते हो? नहीं बना सकते, तो ये फॉल्स है। एक वृत्त की निश्चित संख्याओं में समान जीवाएं होती है, नहीं, ये भी फॉल्स है। निश्चित संख्याओं में नहीं, ऐसा तो जरूरी नहीं है, ज्यादा भी हो सकती है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ गए हम। तो ये आपकी बुक की ही थ्योरम है एक, काफी इंपॉर्टेंट है, इसे आप अच्छे से कीजिएगा। कह रहे सिद्ध कीजिए कि वृत्त की बराबर जीवाएं केंद्र पर बराबर कोण अंतरित करती हैं। आपको क्या सिद्ध करना है, जो हमारी बराबर जीवाएं होती हैं तो वो केंद्र पे भी बराबर का ही कोण बनाती हैं। तो अब हमें कैसे पता चलेगा, तो इसके लिए हमारे को आकृति बनानी पड़ेगी पहले, तभी हमें पता चल पाएगा। ठीक है ना, देखो कैसे बनाएंगे। पहले मैं एक यहाँ पर वृत्त बना देती हूँ। ठीक है, जीवाएं बनानी है, एक मैंने ये बना दी है कि आप कहीं पर भी बना सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है यहीं पर ही बनाना है। ठीक है ना, तो ये मेरी दोनों त्रिज्या हो गई, इनको भी जीवा को इनसे जोड़ दिया त्रिज्याओं से। अब ये वाले जो दोनों कोण है ना, ये मुझे बराबर सिद्ध करने हैं, और ये दोनों मेरी क्या है यहाँ पर जीवा, तो ए बी इसको नाम दे दो, ठीक है, और सी ओ डी इसको नाम दे दो, इसको नाम दे दो ओ। तो इतना तो आपको पता चल गया होगा कि क्या सिद्ध करना है कि जो ये वाला है ए ओ बी कोण जो है वो सी ओ डी कोण के बराबर है, ये आपको सिद्ध करना है। ठीक है, अगर हम इन दोनों त्रिभुज को सर्वांगसम कर दें तो हम सीपीसीटी से ये दोनों कोण बराबर कर सकते हैं। अब सर्वांगसम करने के लिए मुझे तीन चीजें चाहिए, तभी वो सर्वांगसम हो पाएगा। तीन चीजें मुझे यहाँ आसानी से मिल रही है। एक तो ये दोनों जीवाएं बराबर है, दूसरा ये दोनों त्रिज्या है, ठीक है, और ये दोनों भी त्रिज्या है, तो वही चीज मैंने यहाँ लिख दी। क्या दिया है, ए बी और सी डी वृत्त की बराबर जीवाएं हैं, तो ये दोनों बराबर हैं, सिद्ध मुझको ये करना है। तो अब मैंने यहाँ पर त्रिभुज ये मत लिखना आप, इन त्रिभुज ए ओ बी और डी ओ सी लिया, तो एक तो मैंने अपनी त्रिज्याएं ले ली, ठीक है, दोनों त्रिज्या है, ए बी और सी डी मुझे दिया हुआ ही है क्योंकि वो दोनों जीवा बराबर है, और ओ बी और ओ सी भी मेरी त्रिज्या है। तो दोनों त्रिभुज बहुत ही आसानी से सर्वांगसम हो गए। अब जब दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हैं तो फिर ये दोनों कोण तो बराबर होंगे ही होंगे सीपीसीटी से। तो ये मेरा यहाँ आंसर आ गया, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट में दी गई आकृति में, अच्छा इसमें आकृति दी गई है, ठीक है, वो ये मेरे से यहाँ पर, यहाँ मैंने नहीं रखी है, आपकी वर्कशीट में है, मैं यहाँ बना देती हूँ, ठीक है ना, बनी हुई आई है, आपको बनानी नहीं है ये आकृति। ओ यहाँ पर आप पे बी है, यहाँ पर सी है और यहाँ पर ए है, ठीक है। हाँ, ये आकृति आपको दी हुई है। आप कह रहे हैं दी गई आकृति में केंद्र ओ से जीवा ए बी पर लंब खींचा गया है। देखो केंद्र ओ से जीवा ए बी पे लंब खींचा है तो ये नब्बे डिग्री होगा इसका मतलब। तो आप कह रहे हैं यदि ओ बी आपको ये फाइव दे रखा है, ओ सी पूरा ये वाला, ठीक है, ये आपको कितनी दे रखी है थ्री, तो आप ये पूरा ए बी बताओ। अब देखो ए बी पर ओ सी लंब है तो इसका मतलब ए सी जो है वो तो बी सी के बराबर होगा, क्योंकि जैसे ये लंब हमने खींचा होगा तो ये बराबर भागों में बांट दिया होगा इसने ए बी को, ए सी और उसमें बी सी में। तो हम कैसे क्या करते हैं, हमें तो पूरी ए बी निकालनी है, तो हम क्या करते हैं पहले बी सी निकाल लेते हैं, उसको डबल दुगना कर देंगे तो हमारा ए बी निकल जाएगा। अब बी सी कैसे निकालें, चलो ये तो हमें पता चल गया बी सी निकाल लेते हैं, पर निकालें कैसे। तो देखो ये आपके पास समकोण त्रिभुज है जिसमें एक ये कर्ण आपको पता है यहाँ पर, ठीक है, और ये लंब आपको पता है ओसी, तो आप आधार निकाल सकते हो, निकाल सकते हो ना। मैंने वही किया यहाँ पर, पहले मैंने लिख दिया मुझे क्या क्या दिया है, ठीक है, उसके बाद मैंने त्रिभुज ले लिया, तो ये मेरे पास नब्बे है, तो मैंने वही पाइथागोरस प्रमेय लगाई और यहाँ से क्या किया अपना सीबी निकाल दिया। अब सीबी मेरे पास अगर फोर आया तो फिर मेरा एसी भी फोर होगा, तो इसका मतलब दोनों को जोड़ दूंगी तो मेरा एट आ जाएगा, तो यहाँ पर मेरा ए बी निकल के आ गया एट। तो बहुत आसान सा क्वेश्चन था, हमें इसमें ए बी ही निकालनी थी और आकृति भी हमारे को क्वेश्चन में दे रखी थी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। यहाँ आपसे कह रहा है एक वृत्त की दो जीवाएं जिनकी लंबाई 10 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर है, केंद्र से क्रमशः 8 सेंटीमीटर और 3.5 सेंटीमीटर की दूरियों पर है, क्या ये संभव है? अपने हमको यहाँ पर ये बताना है कि एक वृत्त है जिसकी दो जीवाएं हमको दे रखी है, दोनों की लंबाई दे रखी है। अब आपसे कह रहा है कि ये केंद्र से इतनी इतनी दूरी पर है, तो क्या ये संभव है? अगर है तो भी बताओ क्यों है, और अगर नहीं है तो भी बताओ क्यों नहीं है, ठीक है ना। अब हम कैसे करेंगे, सबसे पहली बात तो हमें आकृति बनानी पड़ेगी इसकी, तो बनाते हैं, चलो यहाँ पर बना रही हूँ मैं। तो मैंने एक जीवा यहाँ पर ले ली और एक जीवा यहाँ पर ले ली, आप कहीं पर भी ले सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है आपको यहीं लेना है। ए बी, ठीक है, और यहाँ पर मैंने ले लिया सी डी। तो जो ये वाली जीवा ली है मैंने ये एट सेंटीमीटर वाली ली है, और जो ये वाली जीवा ली है ये मैंने टेन सेंटीमीटर की ली है, ठीक है ना। अब देखो ये मेरा वृत्त है, वो कह रहा था सॉरी केंद्र है, केंद्र से दूरी दे रखी है, तो इसकी दूरी मुझे एट दे रखी है और इसकी दूरी मुझे थ्री पॉइंट फाइव दे रखी है, ठीक है।
अब आपको पता है केंद्र से जब ये जीवा पे जाएगा तो यहाँ पर ये लंब होगा, तो ये मैंने लंब भी बना दिया, तो इनको मैंने जोड़ दिया, ठीक है ना, यहाँ तक। अब वो मुझसे कह रहा है क्या ये संभव है, तो देखो मैं आपको पहले ही आंसर बता दूं कि ये संभव नहीं है। आपको दिख भी रहा होगा मैंने लिख रखा है ये संभव नहीं है। अब आपको ये भी बताना है कि ये क्यों संभव नहीं है। देखो आपको यहाँ पर ये तो पता चल गया कि आपकी एक ये जीवा है ए बी, ठीक है, और अगर मैं इसको नाम दूं तो मैं इसको एम नाम दे देती हूँ यहाँ पर, और इसको मैं एन नाम दे देती हूँ। तो जो ये ओ एम है इस पे लंब है, ठीक है, और जो ये है ए ओ, ये इसकी त्रिज्या है। उसी तरीके से अगर मैं दूसरे त्रिभुज की बात करूं तो ओ एन जो है वो मेरे पास इस सी डी जीवा पे लंब है और सी ओ जो है मेरी वो त्रिज्या है, ठीक है। अब ये संभव क्यों नहीं है, देखो हम क्या करते हैं, ये दोनों त्रिज्या निकाल लेते हैं, दो त्रिभुज है दोनों से त्रिज्या निकल जाएगी, लेकिन त्रिज्या जो है दोनों से सेम आनी चाहिए। क्यों? क्योंकि एक वृत्त की दोनों ही, दोनों क्या कितनी भी त्रिज्या हो वो सारी सेम होती है, उनकी लंबाई बराबर होती है, वो कभी भी अलग अलग नहीं होती। और जैसे कि मैं आपसे कह रही हूँ ओ ए और ओ सी ये दोनों भी एक ही वृत्त की त्रिज्या है, तो इन दोनों की लंबाई एक जैसी आनी चाहिए। तो मैंने पता है क्या किया, इन दोनों त्रिभुज में एक इस वाले में और एक इस वाले में पाइथागोरस प्रमेय लगाई, लगा सकती हूँ क्योंकि ये मेरा समकोण त्रिभुज है। तो वही चीज मैंने यहाँ पर की। सबसे पहले बात मैंने ऊपर वाले में जो ये वाला था जिसकी ए बी जीवा थी, सब कुछ लिख दिया। अब आप सोच रहे होंगे ए एम चाहिए ना मुझे, तो जब ये लंब है तो ए एम जो है वो तो एम बी, ये दोनों बराबर होंगे, तो ए बी को दो पार्ट में बांट दिया इसने, जैसे भी हमने पीछे वाला क्वेश्चन किया था सेम वही है। तो मैंने इसमें जब पाइथागोरस प्रमेय लगाई ना तो मेरे ए ओ निकल गया 89, रूट का 89 निकला। मैंने इसे आगे हल नहीं किया, क्यों? क्योंकि मुझे उसकी जरूरत नहीं है। मैं ओ सी निकाल लेती हूँ, अगर वो भी मेरा रूट 89 आया तो ये संभव है, वरना ये संभव नहीं है, ऐसी आकृति संभव नहीं है, ठीक है। तो फिर अब मैंने दूसरे त्रिभुज की बात की जिसकी जीवा मेरे पास सी डी थी, ठीक है, तो सी एन कैसे आ जाएगा, सी डी का आधा हो जाएगा, तो वही मैंने यहाँ पर निकाल दिया। ओ एन मेरे को दे ही रखा था, तो मैंने पाइथागोरस प्रमेय से सी ओ निकाल दिया। अब आप देखो दोनों केस में त्रिज्या अलग अलग आ रही है, जबकि इन दोनों केस में त्रिज्या एक जैसी ही आनी चाहिए थी। क्यों? क्योंकि ये एक ही वृत्त की त्रिज्या थी। तो इसका मतलब जब ओ ए जो है सी ओ के इक्वल नहीं है तो ये संभव नहीं है। जो हमसे पूछ रहा था ये संभव है, नहीं, ये संभव नहीं है। क्यों? क्योंकि एक वृत्त की दोनों त्रिज्या अलग अलग नहीं हो सकती। तो मैंने रीजन इसका ये यहाँ लिख दिया, इसलिए ये इक्वल नहीं है, इसलिए संभव नहीं है, ठीक है। और वैसे भी आप देखो ये बड़ी वाली जीवा है तो ये केंद्र से 8 की दूरी पर है, छोटी वाली जीवा जो है वो केंद्र से 3.5 की दूरी पे है। ऐसा नहीं होगा ना, बड़ी वाली जीवा जो है वो कम पे होगी, इसलिए ये संभव नहीं हुआ है, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन नंबर 10 और देख लेते हैं, फिर हमारी आज की वर्कशीट कंप्लीट हो जाएगी। कह रहे हैं दो समान जीवाएं वृत्त के अभ्यंतर में एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं, तो सिद्ध कीजिए कि एक जीवा का खंड दूसरी जीवा के संगत खंडों के समान होता है। कह रहा है आपको दो जीवाएं यहाँ पर दे रखी है, वो वृत्त के अंदर ही एक दूसरे को काट रही है, तो फिर आपको ये सिद्ध करना है कि जो एक जीवा का खंड है ना वो दूसरी जीवा का जो संगत खंड है उसके बराबर होगा, ठीक है। पहले आकृति बनाते हैं हम यहाँ पर।
ठीक है ना, ये मैंने यहाँ पर इसकी आकृति बनाई, एक वृत्त बनाया। दो जीवाएं बनानी है, वो भी ऐसी जो प्रतिच्छेद करती हुई जा रही हो। तो एक जीवा मैंने ऐसे बना ली और एक जीवा मैंने ऐसे बना ली, तो इसको मैंने नाम दे दिया यहाँ यहाँ पर ए बी, ठीक है, और इसको मैंने यहाँ पर नाम दे दिया सी डी। तो प्रतिच्छेद मैंने माना ये एक्स पे कर रही है, ठीक है। अब मुझे देखो सिद्ध क्या करना है यहाँ पर, जो ये ए एक्स है, ये यही है मेरे पास जीवा का खंड जो है, ये डी एक्स के बराबर है दूसरी जीवा के संगत खंड के। ऐसी फिर आप कहोगे जो सी एक्स है वो भी तो होना चाहिए बी एक्स के बराबर, बिल्कुल, क्योंकि वो भी मेरा खंड ही है। तो ये मेरे को यहाँ पर सिद्ध करना है। तो जो मुझे सिद्ध करना था, जो मुझे दिया हुआ था, वो सब मैंने यहाँ पर लिख दिया है, ये ठीक है। अब मैंने इसमें खुद से रचना की, रचना क्या की, मैंने क्या किया, इस ए बी पे एक लंब डाल दिया वृत्त से और केंद्र से, उसी तरीके से इस पे एक लंब डाल दिया, तो ये केंद्र है मेरे पास, इस पे लंब डाला ओ एम, इस पे लंब डाला ओ एन, तो ये नब्बे होगा, ये नब्बे होगा, और इसको बीच में जोड़ दिया है। ये रचना मैंने खुद से करी है, ऐसा मुझे क्वेश्चन में कहीं पर भी नहीं बोला गया था, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर आंसर में देखो कैसे किया हमने, तो मैंने वो लिख दिया जो रचना मैंने यहाँ की थी। अब देखो जैसे ही मैंने ये लंब डाला ओ एम ए बी के ऊपर, तो उसने ए बी को दो पार्टों में बांट दिया, एक ए एम में और एक बी एम में, वो ए बी का आधा हो गया। उसी तरीके से जैसे ही मैंने लंब डाला इस सी डी पे, ओ एन लंब डाला, तो ओ एन ने इसको दो भागों में बांट दिया, डी एन और सी एन में, तो वो सी डी का आधा हो गया, दोनों आधा आधा होंगे सी डी के, जितनी भी सी डी होगी उसके आधे होंगे, ठीक है। अब A B is equal to C D मुझे दे ही रखा था, दो समान जीवाएं, तो इन दोनों का मैंने आधा आधा किया। तो जब मैं ए बी को आधा करूंगी तो दो चीजें निकलेंगी, एक तो ए एम निकलेगी और एक एम बी निकलेगी। तो मैंने दोनों ही चीज लिखी है, लेकिन दो जगह लिखी है। तो ए एम, ऐसी सी डी को आधा करूंगी तो दो चीजें निकलेंगी, एक तो मेरे पास क्या निकलेगी यहाँ पर डी एन निकलेगा, ठीक है, और एक मेरे पास सी एन निकलेगा। तो वो दोनों चीज मैंने यहाँ पर ये लिख दी। ये मेरी दो समीकरण बन गई जो मुझे आगे काम आने वाली है। अब मैंने क्या किया, जो ये ऊपर त्रिभुज बन रहे हैं मेरे पास समकोण, ये दोनों, इन दोनों का इस्तेमाल किया, इनको सर्वांगसम कर दिया, ठीक है। अब सर्वांगसम करने के लिए इन दोनों त्रिभुजों को तीन चीजें चाहिए। एक तो मुझे मिली रही है दोनों नब्बे डिग्री के हैं, तो वो दोनों मैंने लिख दिए। एक मेरे को ओ एक्स उभयनिष्ठ मिल रहा था दोनों में, वो लिख दिया। एक अभी हमने पीछे के क्वेश्चन में किया था, जब जीवाएं बराबर होते हैं तो केंद्र से उनकी दूरी भी बराबर होती है, तो इसका मतलब ओ एम जो है वो ओ एन के बराबर होगा, होगा नहीं होगा, तो मैंने वही लिख दी, बराबर जीवाएं केंद्र से समान दूरी पर होती है। तो इसका मतलब ये दोनों त्रिभुज मेरे सर्वांगसम हो गए आर एच एस से। मैंने क्यों ये सर्वांगसम किए, मैंने ये सर्वांगसम इसलिए किए क्योंकि मुझे यहाँ सीपीसीटी से एक चीज मिल गई है, वो क्या मिल गई, M X is equal to N X. देखो आप फिगर में।
एक चीज मुझको ये मिल गई है, इसलिए मैंने इन दोनों त्रिभुजों को सर्वांगसम किया। ठीक है, जब अब मुझे ये चीज मिल गई तो इसको मैंने क्या किया, यहाँ पर तीसरी समीकरण ये लिख लिया। बस अब आपको कुछ नहीं करना, आपको यहाँ पर ये सिद्ध करना था, ये A X is equal to D X. देखो ए एक्स इसको मैं कैसे निकालूं, अगर मैं इस ए एम में, इस पहली समीकरण देखो, इस ए एम में अगर मैं एम एक्स जोड़ दूं तो ए एक्स आ जाएगा। उसी तरीके से इस डी एन में एन एक्स जोड़ दूं तो मेरा डी एक्स आ जाएगा। तो पहला मेरे को ये यहाँ पर सिद्ध हो जाएगा। वही चीज मैंने यहाँ पर की, तो मैंने यहाँ पर क्या किया, पहले और दूसरे समीकरण का योग कर दिया, तो ए एम में एम एक्स जोड़ दिया और डी एन में एन एक्स जोड़ दिया, तो मेरा वही आ गया जो अभी मैंने आपको समझाया है। एक चीज तो चलो मुझे मिल गई। अब आते हैं दूसरी चीज पे। तो दूसरी चीज हमसे कह रहा था B X is equal to C X, B X है ना। अब मैं बी एक्स कैसे निकालूं, तो देखो अगर मैं पूरे एम बी में से, ठीक है, हाँ एम बी में से अगर मैं एम एक्स हटा दूं तो ये बी एक्स बचेगा। उसी तरीके से सी एन में से एन एक्स हटा दूं तो सी एक्स बचेगा। तो इसका मतलब अब हम क्या करेंगे, अब जोड़ेंगे नहीं, अब दो समीकरण को हम घटा देंगे। तो दूसरी और तीसरी समीकरण को मैंने यहाँ पर क्या किया, उनका अंतर कर दिया। तो बी एम में से एम एक्स घटा दिया बी एक्स, सी एन में से एन एक्स घटा दिया सी एक्स, और मेरे को यही यहाँ पर सिद्ध करना था, तो मेरा ये सिद्ध हो गया। ठीक है, एक चीज आप ध्यान रखिएगा, जो ये तीन समीकरण हमने यहाँ पर बनाई, एक, दो और तीसरी ये, इन्हीं तीनों को इस्तेमाल करके लास्ट में हमारा जो है वो सिद्ध हो गया। ठीक है, ठीक है ना। तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर टेन, जो हमें सिद्ध करना था, हमने यहाँ पर सिद्ध कर दिया। ठीक है, तो इसी के साथ ये वर्कशीट यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। लेकिन एक क्वेश्चन जो आपका होमवर्क क्वेश्चन है, जो आपको हर वर्कशीट में मैं देती हूँ, वो यहाँ जरूर दूंगी। ठीक है, बहुत ही आसान सा दे रही हूँ आपको, मैं एक रिक्त स्थान दे रही हूँ, वो आपको भरना है। ठीक है, तो चलो मैं यहाँ लिख देती हूँ, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा वृत्त का डैश होती है। तो आप मुझे बताना, जो वृत्त की सबसे बड़ी जीवा होती है उसको हम क्या बोलते हैं, तो इस डैश में आपको वो लिखना है। ठीक है, तो कमेंट करके इसका आंसर मुझको जरूर दीजिएगा। ठीक है ना, वर्कशीट नंबर 88 यहाँ पर कंप्लीट हो गई। अब वर्कशीट नंबर 89 जो है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.